स्वामी विवेकानंद का दर्शन स्वामी विवेकानंद केवल 36 वर्ष तक जिये लेकिन 36 वर्षों में उन्होंने ऐसी फिलोसोफी दी जिसके की डेट सो वर्ष मना चुके यानि उन्होंने एक ऐसा आचार प्रदान जीवन जिया और उन्होंने प्रैक्टिकल योग की बात करके दुनिया को एपलाइड योग दिया कि वह एक साधान व्यत्ती भी पालन कर सकता है विवेकानंद ने जब वो युवा हुए तब उन्होंने देखा कि गुरू बिना ग्यान नहीं है तो उन्होंने गुरू की खूब खोज की खोज करते करते वो कन्या कुमारी के मठ के अंदर आये वाश्री रा जहां राम कृष्ण जो है परमहांस मिले वो उनके गुरू मिने परतम दर्ष्टवा गुरू को शिष्षी मिल गया और शिष्षी को गुरू मिल गया वहां से जो है वो स्वामी विवे का नंद बने और उन्होंने प्रैक्टिकल योग की बात कही कि जो हमारा योग वर्तमान के अंदर हम जी रहे हैं वो समाज के लिए उपयोगी होना चाहिए उन्होंने हर वक्त कहा उन्होंने यूकों को कहा के उठो जागरित हो और तब तक चलते रहो जब तक गंतव्य प्राप्त नहीं हो जावे तो उन्होंने जो हमारे यूकों के अंदर प्राण फूका प्रैक्टिकल योग दे करके और उन्होंने जो है अमारी भारती संस्कृती को बहुत सम्रिद्ध किया और उन्होंने अठारा सो चोराणवे के अंदर जो शिकागो के अंदर आज भी वो प्रवचन जो है बहुत प् उन्होंने सिकागो अमेरिका के दर बहुत बढ़ा बनाया तभी विश्व दीरे दीरे भारत को एक धर्म गुरु देश मानने लग गया तो स्वामी विवेकानंद का दर्शन है बहुती अत्ति उत्तम दर्शन